प्रेज the Lord. आप सबको जय मसीह की। मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ आज की सुबह दिखाने के लिए। एक और दिन परमेश्वर ने हम सबके जीवन में जोड़ दिया, हम परमेश्वर को कोटि कोटि धन्यवाद दें। एक नया संदेश लेकर मैं आपका दोस्त Pastor Raj Massey आपके सम्मुख उपस्थित हूँ। और आज का संदेश है प्रभु यीशु मसीह का वो वचन जो बहुत ही ज़्यादा फेमस है। बहुत लोग इन वचनों को चर्चेज में दीवारों पर लगाते हैं, घरों में भी लगा होता है और बच्चों को ये अच्छी तरह से रटाए जाते हैं। लेकिन इसका रहस्य क्या है? क्या बात थी ऐसी कि प्रभु यीशु मसीह ने अपने चेलों को ये शिक्षा दी? क्या महत्व है इसका? और ये वचन है पहाड़ी उपदेश जिसे कहा जाता है, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह पहाड़ पर गए और वहाँ पर उन्होंने अपने चेलों को सामने बैठाकर उन्हें ये शिक्षा दी। यहाँ पर पहाड़ी जो उपदेश है ये है एक अध्याय से बा-, पाँच अध्याय, मत्ती पाँच अध्याय और उसका एक पद से बारह पद तक। यहाँ पर क्या बा-, बातें हैं ऐसी, क्यों यीशु मसीह ने ये शिक्षा अपने चेलों को दी, इसका रहस्य क्या है, इसका क्या मकसद था प्रभु यीशु मसीह का, वो क्या चाहते थे और क्यों चाहते थे कि ये बातें मेरे जो मैंने जो चेले चुने हैं इनमें होनी चाहिए। तो आज इसी बात पर हम, अ, मनन करेंगे, तो बने रहिएगा मेरे साथ शुरू से लेकर अंत तक। और अगर बात समझ में आ जाए तो इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि और भी लोग इन बातों को जान सकें। मेरा एक और चैनल है जिसका नाम है True Pearls. मैं आपसे गुजारिश करता हूँ उसे ज़रूर, अ, सब्सक्राइब कीजिएगा। आज उसमें सवाल है कि, अ, वो कौन सा राजा है जिसने हिंदुस्तान पर राज्य किया? वो कौन सा राजा है जिसने हिंदुस्तान पर, इंडिया पर, भारत पर राज्य किया? बाइबल में लिखा है, जानते हैं तो उसे लिख दीजिए कमेंट्स में, यदि नहीं तो डिस्क्रिप्शन में आपको इस सवाल का जवाब मिल जाएगा। Praise the Lord. मेरे साथ मेरी मुहिम में शामिल हो जाइए कि जिद है सच को फैलाने की। एक छोटी सी प्रार्थना करते हैं, फिर आज के वचन में चलेंगे। प्रभु जी मैं धन्यवाद देता हूँ आज की सुबह दिखाने के लिए, और मैं विनती करता हूँ प्रभु जी आज के वचन को शेयर करने में मेरी मदद सहायता कर, मेरे होठों को, मेरे दिल दिमाग को छूकर ब्लेस कर, मेरी आत्मा और मेरा शरीर तेरे ही कब्जे में रहे, ताकि बोलने वाला मनुष्य नहीं बल्कि तेरा आत्मा हो। जो भी गूढ़ भेद की बातें इन वचनों में छिपी हैं वो हम पे प्रकट करना प्रभु। विनती करता हूँ जितने भी लोग इन वचनों को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सब पर मैं तेरी आशीष बोलता हूँ प्रभु। हर एक को आशीषित कर, हर एक की रोग बीमारी चिंता परेशानियों को दूर कर, हर एक घर से प्रभु जी लड़ाई झगड़े तफरके मनमुटाव प्रभु जी, बांझपन और प्रभु जी बेरोजगारी, नशा, कर्जे और असाध्य रोग दूर कर दे प्रभु जी। जो लोग डिप्रेशन में हैं उनके डिप्रेशन को दूर कर प्रभु, और जो लोग घरों से चले गए हैं उन्हें वापस घर में फेर कर ला। धन्यवाद देता हूँ प्रभु, तूने मेरी प्रार्थना को सुन लिया। यीशु के नाम से मांगता हूँ, आमीन।
प्रेज़ the Lord. तो आइए आज के इस संदेश को हम शुरू करेंगे। ये संदेश है पहाड़ी उपदेश जिसे कहा जाता है, और इसे हम देखते हैं मत्ती रचित सुसमाचार 5 अध्याय 1 पद से और 12 पद तक। आइए हम पहले उसको पढ़ेंगे, फिर मैं आपको बताऊंगा कि इसका भेद क्या है, इसका रहस्य क्या है। ये बहुत महत्वपूर्ण शिक्षा प्रभु यीशु मसीह ने अपने चेलों को दी है और इसका एक मकसद था यीशु मसीह का, इसलिए प्रभु ने ऐसा किया। तो आइए देखते हैं सबसे पहले मत्ती रचित सुसमाचार उसका 5 अध्याय पहले पद से मैं पढ़ रहा हूँ। यहाँ पर इस प्रकार से लिखा है कि वह इस भीड़ को देखकर पहाड़ पर चढ़ गया और जब बैठ गया तो उसके चेले उसके पास आए। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि प्रभु यीशु मसीह ने अपनी जीवनी में अपने का, अपने काम करने के समय में दो प्रकार की मिनिस्ट्री चलाई। एक चेलों में उन्हें शिक्षा दी, उन्हें आज्ञाएं दी, और एक लोगों में उन्हें वचन सुनाया, उन्हें खाना खिलाया, उन, उनके बीमारों को चंगा किया। ये दो मिनिस्ट्री यीशु मसीह ने साथ साथ चलाई। अब यहाँ पर क्या हुआ, लोगों को छोड़कर, भीड़ थी यीशु मसीह के पीछे, उन्हें छोड़ दिया और चेलों को लेकर कहाँ गए हैं प्रभु यीशु मसीह? पहाड़ पर। पहाड़ पर जब गए तो वहाँ पर हम देखते हैं मत्ती 5, 6 और 7, 5, 6 और 7, ये तीन अध्याय प्रभु यीशु मसीह पहाड़ पर रहे और चेलों को उन्होंने आज्ञा दी, शिक्षा दी। लगभग 35 आज्ञाएं इन तीनों अध्याय में हम पाते हैं। देखिए 5 अध्याय की पहली आयत में लिखा है, वह इस भीड़ को देखकर पहाड़ पर चढ़ गया और जब बैठ गया तो उसके चेले उसके पास आए। वो पहाड़ पर चढ़ गया। फिर हम 8 अध्याय के पहले पद को जब हम देखते हैं तो लिखा है, जब वह उस पहाड़ से उतरा तो एक बड़ी भीड़ उसके पीछे हो ली। तो यहाँ पर इसका मतलब है 5, 6 और 7 अध्याय, ये तीनों अध्याय प्रभु यीशु मसीह ने चेलों को शिक्षा दी। कहाँ पर? पहाड़ पर। इसीलिए इन उपदेशों को पहाड़ी उपदेश कहा जाता है। बहुत बड़ी बड़ी शिक्षाएं हैं इन तीनों अध्याय में, वो हम, वो हमारे लिए भी है क्योंकि हमें बाइबल पढ़ते हैं। तो आगे देखते हैं मत्ती रचित सुसमाचार 5 अध्याय में, वहाँ लिखा है 2 पद में, और वह अपना मुंह खोलकर उन्हें ये उपदेश देने लगा कि इनको चेलों को, चेलों को यीशु मसीह ने इकट्ठा किया, 12 चेले थे, फिर उनको पहाड़ पर ले गए, भीड़ को अलग छोड़ दिया। उन्हें, उनके साथ जो काम यीशु मसीह ने करना था वो बाद में भी करेंगे, क्योंकि हम जब 8 अध्याय में पढ़ते हैं यीशु मसीह नीचे आए, फिर उन्होंने उस भीड़ में लोगों में काम करा, उन्हें खाना खिलाया, उनके लिए प्रार्थनाएं की, उनको चंगाइयाँ दी, उन्हें वचन सुनाया। और फिर उसके बाद 8-9 अध्याय में ये भीड़ के साथ रहे, फिर 10 अध्याय में फिर चेलों के साथ आकर यीशु मसीह उन्हें फिर लोगों के बीच में भेजते हैं। तो इस तरह से हम देखते हैं कि यहाँ पर लिखा है कि वह अपना मुंह खोलकर उन्हें उपदेश देने लगा कि इनको चेलों को क्या है, धन्य वे जो मन के दीन हैं, क्योंकि स्वर्ग का राज्य उन्हीं का है। ये यीशु मसीह चेलों को बता रहे हैं। यीशु मसीह चेलों को दीन बनाना चाहते हैं। एक बहुत बड़ी मिनिस्ट्री थी इन चेलों के सामने। प्रभु यीशु मसीह का जो एक मिशन था वो ये नहीं था कि वो आए, बारह चेलों को बनाए और उसके बाद उनको शिक्षा दें और फिर लोगों को चंगाइयाँ दें, रोटी खिलाएं और उनको वचन सुनाकर वापस चले जाएं। नहीं, यीशु मसीह का जो मिशन था बहुत लंबा मिशन था और वो मिशन आज तक चल रहा है। यीशु मसीह की जो योजना थी वो ये थी कि यीशु मसीह बारह लोगों को तैयार करें, उन्हें शिक्षा दें, उनको आज्ञाएं दें और फिर उनको जगत में भेज दें। और ये बात प्रूफ होती है मत्ती अट्ठाईस अध्याय और उसके उन्नीस पद में। वहाँ पर क्या लिखा है ये पहले उसे देखेंगे, बाद में फिर हम वापस आएंगे मत्ती पाँच अध्याय में। अट्ठाईस अध्याय और उसके उन्नीस पद में प्रभु यीशु मसीह क्या कहते हैं, इसलिए तुम जाकर सब जातियों के लोगों को चेला बनाओ और उन्हें पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम से बपतिस्मा दो और उन्हें सब बातें जो मैंने तुम्हें आज्ञा दी हैं मानना सिखाओ, और देखो मैं जगत के अंत तक सदैव तुम्हारे साथ हूँ। उन्नीस और बीस पद वो कहते हैं जो आज्ञा मैंने तुम्हें दी हैं, लिखा है उन्हें सब बातें जो मैंने तुम्हें आज्ञा दी। कौन सी बातें? यीशु मसीह ने जब चेलों को पहाड़ पर जो उपदेश दिए, जो आज्ञाएं दी, वो सिखाना चाहते हैं। सबसे पहले प्रभु यीशु मसीह ने कहा, आइए देखेंगे हम पाँच अध्याय में पहले पद से दूसरे पद से हम पढ़ेंगे। मत्ती पाँच अध्याय और दूसरे पद में यीशु मसीह कहते हैं, वहाँ पर लिखा है कि और वह अपना मुंह खोलकर उन्हें उपदेश देने लगा। तीसरे पद में यहाँ पर पहाड़ी उपदेश शुरू होते हैं जो बारह आयत तक चलते हैं। लिखा है धन्य वे हैं, धन्य वे जो मन के दीन हैं, क्योंकि स्वर्ग का राज्य उन्हीं का है। यीशु मसीह चेलों को सिखाना चाहते हैं कि अपने आप को दीन बना लेना, क्योंकि एक बहुत बड़ी मिनिस्ट्री तुम्हारे सामने है। और वो मिनिस्ट्री कब शुरू होती है? जब प्रेरितों के काम में चेलों को यीशु मसीह एक कलीसिया बनाकर देकर जाते हैं। वो पहली सदी की कलीसिया थी। यहाँ पर ये पहाड़ी उपदेश पहली सदी की कलीसिया से अटैच हैं। यहाँ पर पहाड़ी उपदेशों को सिखाने का मतलब है यीशु मसीह पहली सदी की कलीसिया की तैयारी कर रहे हैं। वो चेलों को बता रहे हैं, समझा रहे हैं कि तुम्हें ऐसा करना है, अभी तो मैं तुम्हारे साथ हूँ, लेकिन मेरे जाने के बाद तुम्हें कैसा होना पड़ेगा, मन में दीन बनना पड़ेगा। दीन का मतलब है छोटा बनकर। कोई तुम्हारे इस गाल पे थप्पड़ मारे तो ये गाल उसकी ओर फेर दो। इस प्रकार की मिनिस्ट्री प्रभु यीशु मसीह कराना चाहते हैं, क्योंकि यही बातें यीशु मसीह ने इसी अध्याय में आगे चलकर लिखी हैं। ये कोई तेरा कपड़ा छीन ले तो दूसरा भी उसे दे दे, कोई थोड़ी सी दूर ले जाए तो बहुत आगे तक आगे जा। और लिखा है कि अपने बैरियों से प्रेम रखो और अपने सताने वालों के लिए प्रार्थना करो। ये, ये होता है दीनपन, छोटा बन जाना। वही सिखा रहे हैं प्रभु यीशु मसीह कि धन्य वे जो मन के दीन हैं, क्योंकि स्वर्ग का राज्य उन्हीं का है। सिखाया यीशु मसीह ने चेलों को, देखो अपने आप को दीन बना लेना, अगर नहीं बनाओगे तो स्वर्ग के राज्य में प्रवेश नहीं करोगे। कठोरता, हठीलापन, ढीठपन, डांटना, फटकारना, क्रोधित रहना, चिड़चिड़ा रहना, ये चीज़ नहीं रहनी। मिनिस्ट्री में ये चीज़ें नहीं चलती। दीन बनकर रहना बहुत ज़रूरी है। दूसरी, दूसरी चीज़ क्या है, यीशु मसीह चार, चार, चार पद में बताते हैं, धन्य है वे जो शोक करते हैं क्योंकि वे शांति पाएंगे। कौन सा शोक? सताव का शोक। जब सताया जाए तो हम शोक को सह लें। लिखा है धन्य वे जो शोक करते हैं क्योंकि वे शांति पाएंगे। जब हम ये शोक को सह लेंगे, ये दुख रूपी अग्नि को जब हम सह लेंगे, तब हमें परमेश्वर शिरोमणि बनाएगा। चेलों को ये शिक्षा दी प्रभु यीशु मसीह ने। और हम देखते हैं प्रेरित के काम दो अध्याय से आगे जब हम पढ़ते चले जाते हैं, चेलों ने क्या क्या दुख नहीं सहे। उन्हें मारा पीटा गया, उन्हें मारा पीटा गया, यहाँ तक कि याकूब का मर्डर तक कर दिया गया। पहला चेला था जिसको बाइबल में ही बताया गया, वो शहीद हुआ याकूब। तो यहाँ लिखा है कि धन्य वे जो शोक करते हैं क्योंकि वो शांति पाएंगे। कहाँ पर? परमेश्वर के राज्य में, स्वर्ग में वो शांति पाएंगे। फिर हम देखते हैं पांच पद में तीसरा जो, तीसरी जो धन्यवादी है, धन्य वे जो नम्र हैं क्योंकि वे पृथ्वी के अधिकारी होंगे। नम्र, ऐसा स्वभाव, ऐसा स्वभाव जो किसी को बुरा ही ना लगे। नम्र, दीन, छोटा बन जाना, नम्रता अपने अंदर लेकर आना। फिर पौलुस ने आगे चलकर ये चीज़ आगे हमें बहुत सारे, बहुत जगह बताई भी है कि हमें अपने आप को नम्र और दीन बनाना चाहिए। तो यहाँ पर लिखा है कि धन्य वे जो नम्र हैं क्योंकि वो पृथ्वी के अधिकारी होंगे। कौन सी पृथ्वी के? वो नई पृथ्वी और नया आकाश जो परमेश्वर हमें देने वाला है। मैं पह-, दूसरा पतरस तीन अध्याय में जिसका जिक्र पतरस ने किया है। प-, प्रभु यीशु मसीह यहाँ चेलों को यही सिखा रहे हैं। वो कहते हैं कि नम्र बनो क्योंकि तुम ही हो जो पृथ्वी के अधिकारी होगे, जो पृथ्वी, नई पृथ्वी और नया आकाश जो परमेश्वर देने वाला है उसके अधिकारी हम होंगे। फिर हम देखते हैं छः पद में चौथा, चौथी जो धन्यवादी है, वो कहते हैं कि धन्य वे जो धर्म के भूखे और प्यासे हैं क्योंकि वे तृप्त किए जाएंगे। धर्म के भूखे प्यासे, देखिए धर्म का अर्थ है विश्वास। जब हम पढ़ते हैं उत्पत्ति पंद्रह अध्याय में तो वहाँ पर, अ, अब्राहम ने शिकायत की परमेश्वर से कि मेरा तो कोई भी वारिस नहीं है, क्या ये, ए, ए, दमिश्क के एलियाजर मेरा वारिस होगा? तब परमेश्वर ने उससे कहा कि नहीं, तेरा निज पुत्र तेरा वंश होगा, तेरा अधिकारी होगा। तब परमेश्वर ने उसको बाहर ले जाकर कहा कि क्या तू तारागण को गिन सकता है? इनको गिन ले, मैं तेरा वंश ऐसा ही करूँगा। वहाँ लिखा है कि अब्राहम ने परमेश्वर के ऊपर विश्वास किया और ये उसके लेखे धर्म गिना गया। जब हम परमेश्वर के ऊपर विश्वास करते हैं हम धर्मी बन जाते हैं। तो यहाँ लिखा है धन्य वे जो धर्म के भूखे और प्यासे हैं।
हमें विश्वासी बनकर उस विश्वास की खोज करनी है जिसके द्वारा हम जीवित रह सकते हैं, क्योंकि वचन कहता है कि धर्मी जन विश्वास ही से जीवित रहेगा। Praise the Lord. तो ये धन्यवादी बहुत बेहतरीन है। लिखा है कि धन्य है वे जो धर्म के भूखे और प्यासे। हमें अपने धर्म का, हम कैसे धार्मिक बन जाएं, हम कैसे प्रभु यीशु मसीह की आज्ञाओं का पालन करें, हम कैसे वचन के अनुसार अपने जीवन को व्यतीत करें, हम इसकी खोज में लगे रहें। हम ये भूख और प्यास हमारे अंदर हो। लिखा है कि धन्य वे जो धर्म के भूखे और प्यासे हैं, और उसका रिगार्ड क्या मिलेगा, उसका इनाम क्या मिलेगा कि वो तृप्त किए जाएंगे। परमेश्वर उनकी इस प्यास को बुझा देगा। फिर हम आगे देखते हैं सात पद में, धन्य वे जो दयावंत हैं क्योंकि उन पर दया की जाएगी। जो दया करते हैं। याकूब की पत्री दो अध्याय और उसके तेरह पद में लिखा है, क्योंकि जिसने दया नहीं की उसका न्याय बिना दया के होगा, दया न्याय पर जयवंत होती है। यीशु मसीह कहते हैं धन्य हैं वे जो दयावंत हैं। दया करना हमारा एक फ़र्ज़ है, हमारा एक विश्वास है, हमारा एक कर्म है, हमारा वो काम है जो आज्ञा प्रभु यीशु मसीह ने दी है उसे मान लेना। तो लिखा है क्योंकि जिसने दया नहीं की उसका न्याय बिना दया के होगा। ये दया हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। तो यीशु मसीह वहाँ पर क्या कहते हैं पाँच अध्याय में, हम वापस आते हैं जब सात पद पढ़ रहा था मैं, लिखा है धन्य वे जो दयावंत हैं क्योंकि उन पर दया की जाएगी। जो दया करता है परमेश्वर उसके ऊपर दया करता है, जो नहीं करेगा परमेश्वर भी उसे छोड़ देगा। आठ पद में लिखा है धन्य वे जिनके मन शुद्ध है। ये विचार, हमारी बुद्धि, हमारे विचार, हमारा दिमाग, हमारा माइंड अगर शुद्ध है, पवित्र है, तो हम धन्य हैं प्रभु की नज़र में। चेलों को यही सिखा रहे हैं। सेवकाई के दौरान चेलों को शुद्ध मन से सेवकाई करनी है, ये प्रभु यीशु मसीह उनको सिखा रहे हैं। कहते हैं कि धन्य वे जिनके मन शुद्ध हैं क्योंकि वो परमेश्वर को देखेंगे, वो परमेश्वर को देखेंगे। हम रोमियो, हम इब्रानियों बारह अध्याय उसके चौदह पद में जब पढ़ते हैं तो वहाँ पर इस प्रकार से लिखा है, आइए देखेंगे। इब्रानियों बारह अध्याय और उसका चौदह पद, यहाँ लिखा है सबसे मेल मिलाप रखने और उस पवित्रता के खोजी हो जिसके बिना कोई प्रभु को कभी नहीं देखेगा, कदापि नहीं देखेगा। पवित्रता के खोजी, जिनके मन शुद्ध हैं, पवित्र हैं, वही परमेश्वर को देखेंगे। और इब्रानियों का लिखने वाला कहता है कि सबसे मेल मिलाप रखने और उस पवित्रता के खोजी हो जिसके बिना कोई प्रभु को कदापि नहीं देखेगा। बिना पवित्रता के हम प्रभु को किसी भी रीति से नहीं देख पाएंगे। बहुत ज़रूरी है कि हम अपने मन को, अपने विचारों को, अपने, अपनी बुद्धि को, अपने माइंड को, अपने दिमाग को दुरुस्त रखें, यानी कि पवित्र रखें, गलत बातें ना सोचें और एक अच्छा विचार अपने मन में रखें। हो सके तो अपने मन में आत्मिक गीत और भजन करते रहें। हम वापस आते हैं मत्ती पाँच अध्याय में लिखा है, धन्य वे जिनके मन शुद्ध हैं, क्योंकि वो परमेश्वर को देखेंगे। तभी देखेंगे हम परमेश्वर को जब हमारे मन शुद्ध होंगे। नौ पद में लिखा है, धन्य वे जो मेल करवाने वाले हैं, क्योंकि वे परमेश्वर के पुत्र कहलाएंगे। मेल करवाने वाले किससे, किसका? मनुष्यों से मनुष्यों का और मनुष्य से परमेश्वर का। मनुष्यों से मनुष्य का और मनुष्यों से मनुष्यों का और परमेश्वर से मनुष्यों का। ये मेल चाहता है परमेश्वर कि हम मनुष्यों को परमेश्वर से मिला दें और मनुष्यों को मनुष्यों से मिला दें, जिनमें मनमुटाव है, लड़ाई झगड़े हैं, तफरके हैं, उनको आपस में मिला दें। क्या है उसका प्रतिफल? क्योंकि वो परमेश्वर के पुत्र कहलाएंगे। हम जब ऐसा काम करेंगे, चेलों को यही सिखाया प्रभु यीशु मसीह ने कि मेल करवाएं, मेल करवाएं एक दूसरे से, लोगों का परमेश्वर से मेल करवा दें, और वो काम चेलों ने किया। फिर हम आगे पढ़ते हैं, धन्य वे जो धर्म के कारण सताए जाते हैं, क्योंकि स्वर्ग का राज्य उन्हीं का है। हम जानते हैं बारह के बारह चेले, यहूदा इस्करियोती को अगर छोड़ दें तो बाकी चेले, उनकी मृत्यु कैसे हुई, एक अलग वीडियो है मेरा, आप देख सकते हैं, टाइमलाइन में देखिएगा, ज़रूर मिलेगी, जिसमें लिखा, मैंने बताया कि बारह चेलों की मृत्यु कैसे हुई। ये सब शहीद हुए, यूहन्ना को छोड़कर। यूहन्ना स्वाभाविक मृत्यु मरा, लेकिन बाकी सब शहीद हुए, सबको मारा गया। तो यहाँ लिखा है, धन्य वे जो धर्म के कारण सताए जाते हैं, क्योंकि स्वर्ग का राज्य उन्हीं का है। स्वर्ग का राज्य उन्हीं का है। और आखिर में देखिए क्या लिखा है, धन्य हो तुम जब मनुष्य मेरे कारण तुम्हारी निंदा करें और सताएं और झूठ बोल बोल कर तुम्हारे विरोध में सब प्रकार की बुरी बातें कहें, तब आनंदित और मगन होना, क्योंकि तुम्हारे लिए स्वर्ग में बड़ा फल है, इसलिए कि उन्होंने उन भविष्यवक्ताओं को जो तुमसे पहले थे इसी रीति से सताया था। यीशु मसीह ने यहाँ पर उन्हें सजग, सतर्क, सावधान कर दिया कि सताए तो ज़रूर जाओगे, क्योंकि मेरे नाम के कारण लोग तुम्हें पकड़वाएंगे, मारेंगे और बहुत कुछ तुम्हारे साथ करेंगे, वो तुम्हें सहना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि पहले भविष्यवक्ताओं के साथ भी ऐसा किया था। लिखा है भविष्यवक्ताओं को जो तुमसे पहले थे इसी रीति से सताया था, तुम भी सताए जाओगे। यहाँ पर यीशु मसीह ने इनको ये शिक्षा दी। यीशु मसीह ने एक तैयारी की थी पहली सदी की कलीसिया की पहाड़ी पर, जब वो पाँच, छः और सात अध्याय में चेलों के साथ बैठे रहे। और फिर हम छः अध्याय में बहुत सारी बातें पढ़ते हैं, सात अध्याय में भी बहुत सारी आज्ञाएं, शिक्षाएं पढ़ते हैं जो चेलों को प्रभु यीशु मसीह ने दी हैं। ये आज्ञाएं मेरे और आपके लिए भी है दोस्तों, हमें इन पर गौर करना चाहिए और ऐसे ही करने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि चेलों ने निडरता से यीशु मसीह की उस सेवा को आगे बढ़ाया जो यीशु मसीह छोड़ कर गए थे।
और आज अगर चेले काम ना करते तो बाइबल हमारे पास ना होती। हम भी प्रभु यीशु मसीह को नहीं जानते, हम ये नहीं जानते कि पाप क्या है, हम शैतान का सामना नहीं कर पाते, हम परमेश्वर के अनुग्रह से वंचित होते, हम स्वर्गीय बातों से वंचित होते, हमें कुछ भी नहीं मिलता, हम नरक में पड़ जाते और परमेश्वर से हमारा संबंध ही नहीं होता अगर ये चेले काम नहीं करते और ये वचन संसार में ना फैलाते। Praise the Lord. हम पढ़ते हैं प्रेरितों के काम दो बारह अध्याय और इसके चौबीस पद में देखिए क्या लिखा है। यहाँ लिखा है, परंतु परमेश्वर का वचन बढ़ता और फैलता गया। ये इन्हीं लोगों का काम था, इन्होंने वचन को बढ़ाया, फैलाया ताकि वो मेरे और आपके पास हो, हम उसे पढ़ें, अपने जीवन को सुधारें और बहुत से लोगों के जीवन को भी बचाने का प्रयास करें। Praise the Lord. परमेश्वर इन वचनों के द्वारा हम सबको आशीष दे। यदि आज आपने कुछ नया सीखा है तो ज़रूर कमेंट्स में लिख दीजिएगा और इस वचन को शेयर कीजिए ताकि और भी लोग इन बातों को जान सकें। मेरा जो दूसरा चैनल है True Pearls, उसमें आज का सवाल है कि वो कौन सा राजा है जिसने हिंदुस्तान पर राज्य किया। जानते हैं तो कमेंट्स में लिख दीजिए, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में आपको इस सवाल का जवाब मिल जाएगा। मेरे साथ मेरी मुहिम में शामिल हो जाइए, जिद है सच को फैलाने की। यदि अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए, नया वीडियो बिना व्यवधान के आपके पास पहुंच जाए। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स बॉक्स में आकर मुझसे ज़रूर बातचीत कीजिए। Praise the Lord. यदि आप कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्स करना चाहते हैं हमारे बाइबल स्कूल से, एक साल का कोर्स है, बारह महीने का, उसमें अगर आप पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, उसमें हिस्सा लेना चाहते हैं तो घर बैठे आपको बुक्स आएंगी, वो आप पढ़ सकते हैं। तो इस नंबर पर मुझे मैसेज कीजिए, कॉल मत कीजिएगा, मैसेज कीजिए कि मुझे भी बाइबल स्टडी करनी है, आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। Praise the Lord. आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलूंगा एक नए संदेश के साथ, एक नया वीडियो लेकर। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, लेकिन अपना और अपनों का ख्याल रखिए और इस सेवकाई को समझिए जो यीशु मसीह ने चेलों से शुरू की थी और आज मेरे और आप तक पहुंच गई है। Praise the Lord.